नमस्कार दोस्तों वेल्कम टाइसन स्टुटी पॉइंट मैं उसरप सुखला दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो बिहाद प्रमचार चैन आयोग इंटर डिवल कमेंज एक्जाम हुआ था दोस्तों उसने एक जो बहुत ही महत्वपूरा जो पद है वो है पं कितना जा सकता है पंचार सच्व के लिए यह नॉन टाइपिंग जो है टाइपिंग वाला पोस्त है और इसमें क्टाइप होने क्या संभावना है तो पूरी बात करने वाले तो वीडियो में जब्रूर अंतर बने रहेगा तो देखिए हमने आप पर जो आपका यह पर कि यह दो हजार का hade है किस विभाद के अंतर ज grandson पता है तो यह आता है पंचायती राजुबाज के अंतर जिवाजवाग के उनただ क्या पद है पंचैएथ सची trilogy इस निव Pennsylvania मतम योगता थी वो इंटर थी तक्नियों कीयोगता नहीं नहीं संव सु कर्मचारी पदसमें 4333 मू पोश्ट नहीं ये स्लीओ राजय करमचारी का कुट ओभात रया का यहाई गया किया है तक कर्मचारई योगता मांगी गई है यह जरूरी है इसलिए इसकी कटा कम जाने के संभावना रहेगी इसमें अगर हम कुल पद की बाते हैं इसमें कुल कितने पद हैं इसमें कुल मिलाकर 3161 कितने पद हैं 3161 इसमें कुल मिलाकर पोस्ट हैं जिनमें से आपके 1136 जो है जनरल के पोस्ट है ये भी जो है काफी अच्छी नौकरी रहेगी और काफी अधिक संख्या में पद हैं तो इसके बारे में बात करने वाले हैं तो सबसे पहले आईए कि देखते हैं कि ये जो है जो है जो है कैसी तो देखिए आपर हमने ओपन कर लिया है बिहार गजट और साधारड अंक बिहार सरकारद और प्रकासित हुआ था है है । यह पढ़ना आपके बहुत जरू है तो इसमें सबसे पहले हैं आपर की लिखा हुआ है बिहार पंचायत राझ धिनियन 2006 की धारा 146 वारा प्रतत सक्कियों का प्रेग करते हुए बिहार राजिपाल निमनलिकित विहार ग्राम पंचायत सचिव की नियुक्ती अधिकार इवम कर्तवे तो है पयानी कि नियुक्ती किस प्रकार होगी अधिकार क्या होगा कर्तवे क्या होगा इसकी जो नियमावली 2011 बनाते तो है पर पंचायत सच्चिव के अधिकार करतवे और नियुक्ति की पूरी प्रक्रेकाई है पर लिखा गया है तो पहले लिखा गया है कि सच्चिव के नियुक्ति अधिकार एवम करतवे 2011 माली 2021 संचिपते नाम विस्तार अपराम के लिखा हुआ है यह नियमावली बिहार ग्राम पंचायत सच्चिव की नियुकती अधिकार एवम कर्तव बें 2011 कही आ सकेगी इसका विस्तार जो है संपोड बिहार राज में जो होगा दुस्तरा के लिखा है यह इस अधिसूचना के निर्गमन की तिथी से परिवित्त होगा यह निकि लागू हो जाएगा अब यह किसे अभिपरित है तो यह बिहार पंचायत राजवाग दुजारशे से अभिपरित है यह बिहार राज पंचायत अधिनियम दुजारशे की धारा से विपरित है और किस राज से समन्दित है इसकी धारा 34 के अनुसार जो है यह जिला सर के अधिन ग्याकर आपयेगा दिनियम के उभनदों के अधिन के ग्राम-चायब का निरवाचित मुख्या आगे क्या लिखा हुवा है ग्राम-चायब का क्मध्र से अ उध्याइज पर का निकाय होगाई उसीमें इनकति की जाएगी सचिव यह आपका ग्राम-चायब का होगा कारे-पालक प्दाधिकारी ये प्रतिय ग्राम पंचायत के लिए ग्राम पंचायत सचीव का प्रावधान होगा ग्राम पंचायतों को नियागत कारियों के समुचित प्रतिय ग्राम पंचायत में राजय सरकार द्वारा एक कर्मी की न्युप्ति की जाएंयों कि प्रतिय ग्राम ग्राम पंचायत सचिव की जो है तरह बहाल किया जाएगा आगे क्या लिखा हुआ है कि अब देखिए इसमें आपका important जुपध है वो क्या हो जाएगा अब हैंब बात करते हैं कि दिखेंग पंचाथ की पद पर नियुक्ति कैसे होगी तो रचाए करा कर ने के पर योगिता के बात करें इस पॉइंट को जो है आपके लिए यहीं पॉइंट रहेगा तो क्या लिखा है इसके लावा क्या है काफी लोग आप में से टाइपिंग के बारे पूश रहे थे तो ये टाइपिंग वाला बाते हैं आपर स्पष्ट किया गया है वांचनी रहता है निकि जो वांचनी योगता क्या थी तो कंप्यूटर संचालन जैसे की कंप्यूटर पर टंकन या इनिके टाइपिंग टाइपिंग को हिंदी में टंकन कहते हैं इसके लावा एमेस ओफिस का ग्यान जो है वांचनी यानिकि डिजारेबल अरता माने जाईए आपको टाइपिंग आना चाहिए और एमेस ओफिस अगयान होना चाहिए आगे क्या लिखा है अगर आपको उसमें कम्पूटर ग्यान नहीं तो कोई दिक्कत नहीं या फॉर्म भर सकते थे परशा दे सकते थे लेकिन आपको जो है वांचित योगता जो है अरता जो है बाद में प्राप्त करना पड़ेगा एक्जाम के बाद ये जरूरी हो जाएगी आगे क्या लिखा है परन्तो नियम पांच के अधिन विहित परिविक्षा अवथी के दोरान नहीं जो प्रवेशन प्रिएट होगा के दोरान सामाने प्रसासन विभाग की अधि सूचना संख्या 1609 दिनांग 24 में 2011 दवारा नियत वांचनी अरता प्राप्त करनी होगी यानि कि आपकी जो वांचनी अरता है टाइपिंग और MS ओफिस ये दोनों आपको प्राप्त करना जरूरी होगा अन्यथा उनकी सेवाएं संपुस्ट नहीं की जाएंगे और सेवाएं समाप्त कर दी जाएंगी आपको बाद में फरसानी हो सकती है आगे के लिखा है अब देखिए आपके लिए महतबुड क्या है जैसे कि दलपती जो होगी उन्हें अपरक्षित अरता धारत करते हो परन्तों उमर से मावसमाप्त होने के वैसे इनके लिए उमर में कुछ छोड़ दे जाएगी इसमें क अगर आपको बढ़ा दिया जाएग grafton नहीं हो कि अपको अपको वरस बढ़ाद आपको बढ़ा दिया जाएगा तो परिविच्छा की आउधि जो है एक वरस बढ़ा दी जाएक नहीं तो जो है तो आपकी सेवा समाप्त कर दी जाए कि यहां पर जो है जो है इस प्रस्टुक से लिखा हुआ है कोई दिक्कात होती है अगर आपको तो आपको रिजनेबल और रहने कि एक सही कारण बताना होगा लिखा नगे कि प्रादिकार उन कारणों को और अपने समाधन के आधार को सकारण आदे करना होगा उसके लावा आपको परिच्छा पर नियूकतर रहेगा इसके लावा आपको क्या होगा कि जो पंचात सच्रिव के एक स्याथे ग्राप पंचायतों का प्रभारी होने के मामले में प्रखन रविकास क्तादिकारी जो है यह important point नहीं है आप ऐसे पढ़ सकते हैं तो screenshot लेके important point हम देख ले रहा है देखिए जो सची होता वो gram panchat के आदेश ततपरता से निस्वादित करेगा नियमी त्रोप से और समय पर gram panchat की बैटकों में वुपस्तित रहेगा उसी कारवाइं को सई सी अभिलेखित करेगा ता gram panchat तो कि संचिकाओं अब लेखो और पंजियों का अभी रखक होगा वह gram panchat की जो निमित धन प्राप्त करेगा उससे समय पर जमा करेगा यह सभी बाते आप लिखी हुई है यहां पर आप देख सकते हैं पढ़ सकते हैं स्क्रीन सौर्ट लेजेगा कि जो importance की जो सरते हैं यान करना पड़ता है तो पहला देखी क्या लिखा हुआ है अब अब लेखित जो है करेगा तो यह सभी जो है उसकी कारे के अंदर गत जो है आ जाएंगे कि उसका कार्य जो है क्या होता है वह ग्राम पंचाइद द्वारा उद्ग्रेहित किये जाने वाले करो फेस्टेक्स की मांग त्यार करेगा उनकी वसोली करेगा यहां उससे पंचाइद निधी में जमा करेगा तो इसे भी कार्य में हो जाएंगे तो आपका वांची त्योगता है हां से क्लियर हो गया होगा तो यह बात जो है आपको वांची त्योगता जो है यह बात जो है आप ज़रूरी आद देखेगा आपको टाइपिंग जो है करना पड़ेगा और अब ही टाइपिंग के बारे में भी विस्तार से बात करने बारे किस फॉन्ट वैगरा पर आपको टाइपिंग त्यारी करने चाहिए तो देखेए भी आपको पता हो कि कुछ दिन पहले बिहार करमचारी चाहिन आयोग में जो आसो लिपी का पत था उसके लिए दोस्तों जो है एक टाइपिंग के लिए नोटेस जारी किया गया था तो देखेए ये भी परिच्छा जो है बिहार करमचारी चाहिन आयोगे करवाता है और आपका जो इंटर लेवल मेंस एक्जाम हो भी बिहार करमचारी चाहिन आयोगे कर द्वारा करवाए किया है तो टाइपिंग के दो ढाइब से अपको यहां से आइडिया कि किस प्रकार से होगा तो तो देखीbaren अंग्रेंट जी SUPER ताइपकर एंग्लिश कर सकता है कोई भी जिसतों अंग्रेंजर के टाइपिंग कर सकता है जो कुल 300 सब्द जो है लिखने की हाँ पर बात होई थी दस मिनट का समय आपको दिया जाना था तो आपको जो है हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट जो है यह मांगा गया था किसमें आसू लीपिक के पद के लिए तो यह आप आईडिया लखा सकते हैं कि इस प्रकार से आपका हो सक जो कि आयों के द्वारा परीक्षा के एंडरबर उपलत कराया जाए गा हिंदी टंकन लिए कुरति देव 10 फॉंट का प्रयोग किया जाएगा तो आप कुरूति देव 10 पर ही टैप लिए तो जाध अच्छा होगा क्योंकि बिए ससे कुरूति देव पर ही टैपिंग करवा स किजिए आपको को दिकत नहीं होगा तो इतना ही आपको ध्यान रखना है आप हिंदी में जो है कुरूति देव टेन पर करिए अंग्रेजी के स्पीड बढ़ाने के लिए आप लगातार प्रेक्टेस करते रहे हैं अब दोस्तों बात करते हैं कि आपका जो पंचात सच्छी का पद है इसके लिए कट ओफ क्या रहने की उमीद है क्यों कि आपको पता कि यह टाइपिंग वाला पोस्ट है और इसमें आपको कम्पूटर ग्यान भी होना चाहिए तो इसमें टायर जो है आप यह कट ओफ निश्य तो पर कम जाएगी तो देखिए हम बाते रहे हैं तो दे वो 100 में जो है प्लस माइनस 2 जो है आपका रहने की चांस रहेगा इससे कम बजा सकता है क्योंकि यह टाइपिंग वाला पोस्ट है अगर हम BC की बात करें तो BC में आपका 96-98 रहने की उमीद है इसके लाब हम बात करें की लेकर जो है बान पे तक रहने की उमीद है और पी एच की बात करें की तो 88-90 तक इसमें रहने की उमीद है तो अगर हम 95 से अगर उपर है जनरल में तो आप जो है मान सकते हैं कि आपका टाइपिंग के लिए निश्ची तोर पर आपको बुलाए जाएगा अगर आप 95 के आसपास 5 प्लस माइनस में हैं तो आप निश्ची तोर पर टाइपिंग के लिए बुलाए जाएगा इसके लाव बेकर आपको कोई मन में प्रश्ण बनता है या भी कोई बात कहनी है तो कमेंटर के जरूर बताएगा हम प्रयास करेंगे कि जो है आपका सवाल का जवाब जरूर दिया जाए दॉस्तों जब तक आपकी सेलैक्टटशन ज़िता्टा का आपकी न्हीं लग जाती है जब दक आपके हाथ में आपका जोर्यिंग डिटर नहीं आ जाता है तो तक हम परिच्छास सम्झे सारी जानकारे देते रहे है तॉस्तों वीडियो को जरूर सेर्ख और दॉस्तों आप लोगों को लगातार हम से जोड़े हुए इसके लिए दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद और हम भी प्रैस करेंगे कि आप से जोए लगातार जोड़े रहें वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद